हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपना YouTube channel ARG Education channel पर। इस Video me ham class 8 bhugol chapter 1 के संसाधन के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। अगर यह Video आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट Video सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए इस Video को शुरू करते हैं। संसाधन, संसाधन की परिभाषा पहले हम जानते हैं। मानवीय आवश्यकताओं को पूरा करने वाले सभी जीव जंतु, वस्तु एवं पदार्थ को संसाधन कहते हैं। जैसे, जैसे में भूमि, भूमि एक संसाधन है, भूमि कार्यालय भी एक संसाधन है, Etc जल, पवन, ये भी एक प्रकार का संसाधन है। अब देखिए, मानव भी एक प्रकार का संसाधन है। मानव भी एक प्रकार का संसाधन है क्योंकि किसी भी मकान को बनाने के लिए मजदूरों की आवश्यकता पड़ती है। मजदूर होते हैं एक मानव। नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, संसाधन के प्रकार। संसाधन के प्रकार, ओके, संसाधन तीन प्रकार की होती है, प्राकृतिक संसाधन, मानव संसाधन और तीसरा मानव निर्मित संसाधन। प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत भूमि, मिट्टी, जल आती है, जबकि मानव संसाधन के अंतर्गत केवल मानव आता है और मानव निर्मित के संस-, मानव निर्मित संसाधन के अंतर्गत कार्यालय, मकान, घर इत्यादि आता है। अब जानते हैं प्राकृतिक संसाधन की परिभाषा। प्राकृतिक संसाधन कहते किसे? प्रकृति में पाए जाने वाले सभी जीव जंतु, वस्तुएं एवं पदार्थ को प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। जैसे पवन, जल, वायु, ये सब प्राकृतिक संसाधन है। नेक्स्ट, मानव निर्मित संसाधन कहते किसे? मानव अपने श्रम से बनाए गए सभी प्रकार की वस्तु मानव निर्मित संसाधन कहलाते हैं। जैसे कार्यालय, घर इत्यादि मानव निर्मित संसाधन है। नेक्स्ट है, देखिए कह रहा है मानव एक ऐसा संसाधन है, मानव एक ऐसा संसाधन है जो संसाधनों का निर्माण एवं उपयोग दोनों करता है। मानव ही एक ऐसा संसाधन है जो संसाधन का निर्माण भी करता है और उपयोग भी करता है। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखते हैं प्राकृतिक संसाधन के प्रकार। प्राकृतिक संसाधन पांच प्रकार की होती है, पांच प्रकार की होती है। पहली विकास एवं उपयोग की दृष्टि से, दूसरी उप-, उत्पत्ति के आधार पर, तीसरी उपलब्धता के आधार पर, चौथी वितरण के आधार पर, पांचवी स्वामित्व के आधार पर। सबसे पहले हम पढ़ेंगे लो विकास एवं उपयोग की दृष्टि से। तो विकास एवं उपयोग की दृष्टि से विकास एवं उपयोग की दृष्टि से दो भागों में बांटा गया है। इसको दो भागों में बांटा गया है। पहला जो भाग है वह वास्तविक संख्या है, संसाधन है। दूसरा जो है संभाव्य संसाधन है। अब हम देखते हैं वास्तविक संसाधन कहते किसे। वास्तविक संसाधन वास्तविक संसाधन उन संसाधनों को कहा जाता है जिनकी कुल मात्रा ज्ञात होती है तथा इन संसाधनों का उपलब्ध तकनीकी की सहायता से वर्तमान समय में उपयोग किया जा रहा है। एग्जाम्पल लेते हैं, पश्चिम एशिया का जो पेट्रोलियम है, ऑस्ट्रेलिया का सोना और झारखंड का अभ्रक, मध्य प्रदेश का मैंगनीज इसका उदाहरण है इत्यादि। नेक्स्ट जो हमारा है संभाव्य संसाधन। संभाव्य संसाधन उन संसाधनों को कहा जाता है जिनकी कुल मात्रा ज्ञात होती है तथा वर्तमान समय में इनका उपयोग भी नहीं किया जा रहा है। इन संसाधनों का उपयोग भविष्य में करने की संभावना होती है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि केरल में मिलने वाला थोरियम तथा लद्दाख में पाए जाने वाला यूरेनियम इसका अच्छा उदाहरण है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। अब हमारा है उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर दो भागों में बांटा जाता है, इसको भी दो भागों में बांटा जाता है। पहला जो भाग है उसे जैव संसाधन कहते हैं, दूसरा जो भाग है उसे अजैव संसाधन कहते हैं। जैव संसाधन कहते हैं किसे? जैव संसाधन की परिभाषा देखते हैं। जो संसाधन जैव मंडल से आते हैं उन्हें जैव संसाधन कहते हैं। जो संसाधन जैव संसा मंडल से आते हैं उन्हें जैव संसाधन कहते हैं। जैसे कि मनुष्य, वनस्पति, मछली इत्यादि, ये सब जैव संसाधन है। अजैव संसाधन के बारे में जान लेते हैं। जो संसाधन जो संसाधन निर्जीव वस्तुओं से मिलते हैं उन्हें अजैव संसाधन कहते हैं। जैसे कि मिट्टी, जैसे मिट्टी, हवा, पानी, पत्थर इत्यादि, ये सब अजैव संसाधन है। इसके बाद हमारा जो टॉपिक है वह है उपलब्ध का उपलब्धता के आधार पर। उपलब्धता के आधार पर इसको भी दो भागों में बांटा गया है। पहला है नवीकरणीय संसाधन, दूसरा अनिवक अनि अनवीकरणीय संसाधन। पहले देखते हैं नवीकरणीय संसाधन किसे कहते हैं। नवीकरणीय संसाधन वैसे प्राकृतिक संसाधनों को कहा जाता है जिनकी पुनः पूर्ति प्राकृतिक रूप से होती रहती है, फलतः ये खत्म या समाप्त नहीं होते। जैसे कि सूर्य की किरणें एवं पवन, यह नवीकरणीय संसाधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है अनवीकरणीय संसाधन। अनवीकरणीय संसाधन वैसे संसाधन हैं जिनके भंडार सीमित हैं तथा एक बार उपयोग में आने के बाद उन्हें के पुनः पूर्ति में हजारों लाखों वर्ष लग जाते हैं। जैसे कि लोहा, कोयला, पेट्रोलियम, अभ्रक इत्यादि, यह सब अनवीकरणीय के एग्जाम्पल हैं।
नेक्स्ट जो है उत्पत्ति वितरण के आधार पर। वितरण के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, इसको भी दो भागों में बांटा गया है। पहला है सर्वत्र उपलब्ध के उपलब्ध के आधार पर संसाधन, दूसरा है स्थानिक संसाधन। सर्वत्र उपलब्ध संसाधन, जो संसाधन सभी जगह पाए जाते हैं उन्हें सर्वत्र उपलब्ध संसाधन कहते हैं। जैसे पवन एवं मिट्टी इत्यादि सर्वत्र उपलब्ध संसाधन के अच्छे एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है स्थानिक संसाधन। जो संसाधन एक निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं उन्हें स्थानिक संसाधन कहते हैं। जैसे कोडरमा में पाए जाने वाला अभ्रक, जादूगोर में पाए जाने वाला यूरेनियम इसका अच्छा उदाहरण है, स्थानिक स्थानिक संसाधन का अच्छा उदाहरण है। नेक्स्ट जो है स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है। पहला है निजी संसाधन, दूसरा राष्ट्रीय संसाधन और तीसरा अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। निजी संसाधन को हम देखते हैं, जब कोई जब कोई प्राकृतिक संसाधन किसी वस्तु के स्वामित्व में रहता है तो इसे निजी संसाधन कहते हैं। जैसे कि भूमि, तालाब इत्यादि निजी संसाधन के अच्छे उदाहरण हैं। नेक्स्ट देखते हैं राष्ट्रीय संसाधन। राष्ट्रीय संसाधन किसी राष्ट्र के किसी राष्ट्र के अंदर पाए जाने वाला सभी प्रकार के संसाधन राष्ट्रीय संसाधन कहलाते हैं। इसका एग्जाम्पल मुझे नहीं पता है। नेक्स्ट जो है अंतर्राष्ट्रीय संसाधन। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन इसकी जानकारी मुझे नहीं है। अगर यह Video आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कर दीजिएगा, ताकि बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा।